इशान किसन की गल्फरेंड की खुपसूरती के सामने करीना कैटरीना भी फैल जिया दोस्तो बांगलेदेस के खिलाब डबल सेंचुरी लगाने वाले इशान किसन की गल्फरेंड इतनी खुपसूरत है जिसके सामने बॉल यूड की सारी हिरोईने फैल है दोस्तो आपको बताएंगी इशान की खुफसुरूत गल्फ्रेंड के बारे में तो अगर आपको भी इशान किसन की धमाकेदर बल्लेवाजी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके बताएं आप इशान की 12 चतक को 100 में से कितना नमबर देना चाहेंगे कॉमेंट करके जरूर बताएं दोस्तो भारत की तीन वंडे मैचों की सिरिज के तीसरे मुकाबले में बांगलेदेश को 227 रनों से एक तरफा रौन कर पिछले दो मैचों में मिली हार का बदला एक ही मैच में ले लिया पूरी बांगलेदेश की टीम मिलकर भी अकेले इशान क की रन को नहीं बना पाई दोस्तों इस मैच के हीरो इशान किसन रहे जिनों ने अपनी ताबरतुर बलेवाजी से मैच को एक तरफा बना दिया इस धाकट बलेवाज ने बंगलेदेशी किलाप चट्टो ग्राम के मैदान में सिर्फ 131 गेंदों में धुआधा 210 रन कूटकर सबसे तेज दोरे शतक का विश्व रिकॉर्ड कायम कर दिया वही भारत की जीत और इशान किसन की दंबदार पारी के बाद उनके पटना इस सित घर पर जस्न का महौल है मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने कहा है कि इशान किसन के प्रदर्शन ने राज्य सहित पूरे बेटे के प्रदर्शन पर फूले नहीं समा रहे है दोस्तों बाहय हाथ की इस विकेट की पर बल्लेबाज ने अपनी 210 रन की पारी में 24 के और 10 शक्के लगाए उन्होंने सबसे कम उम्र में वंडे डबल सेंचूरी का रिकॉर्ड भी बना दिया अभी तक भारत की ओर से सच इससान की क्रिकेटर फकर जमाने अपनी 16 वी पारी में 12 सतक लगाया था वही सचिन तैंदुलकर ने 431 वी पारी में 12 सतक लगाया था जबकि इशान ने 24 साल की उम्रे में 210 रन की पारी खेली है वही समय देश भर में अपनी बल्लेबाजी से लोगों को प्रभावित करने व का मिला और इस मौके का उन्होंने पूरा फाइदा उठाते हुए 12 सतक जर दिया दोस्तों इसान की सन अपने क्रिकेटिंग लाइफ के अलावा वहां अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में भी खूब चर्चा में रहते हैं आपको बता दे उनकी गर्फ्रेंड बहुं कामिल हो चुका है तो वहीं उनकी गर्फ्रेंड फैसन वर्ड में अपने नाम कमा रही है और ग्लैमर्स का बड़ा चेहरा भी है कुछ सब्सक्राइब पहले ही आदिती ने पॉलेंड में आयोजीत मिस्सूपर नैशनल कॉंटेश्ट में भारत का प्रतिनी धित्व किया था इशान की गर्फ्रेंड आदिती ने एलिट मिस्स राजिस्थान में रनरब भी रही थी कई इंटर्वियों में आदिती बता चुकी है कि मौडलिंग की दुनिया में वहाँ नाम बनाना चाहती है आदिती हुंडिया साल 2017 में फैमिना मिस इंडिया फाइनलिस्ट भी रह झाल झाल